हेलो गाइज, हमारे चैनल हिंदी 24 में आपका स्वागत है। हम आपके लिए लेकर आए हैं जनरल नॉलेज का प्रतियोगी परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही इंपॉर्टेंट और सलेक्टेड क्वेश्चंस। क्वेश्चन शुरू करें इससे पहले यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो क्लिक करें इस रेड कलर के सब्सक्राइब बटन पर और नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक जरूर करें, जिससे हमारे नए वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंच जाए। आप हमारे इस वीडियो को पूरा देखें, हमारे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अब क्वेश्चन शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर एक, अजमेर में आनासागर झील का निर्माण किसने कराया? इसका आंसर है दो नंबर ऑप्शन अर्णोराज ने। अजमेर में अर्णोराज ने आनासागर झील का निर्माण करवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमदेव किसका दरबारी कवि था? इसका आंसर है तीन नंबर ऑप्शन बीसलदेव का दरबारी कवि था सोमदेव। नेक्स्ट क्वेश्चन, अजमेर का वह शासक जिसने दिल्ली के तोमर शासक को हराकर इसे अपने राज्य में मिला लिया। इसका आंसर है एक नंबर ऑप्शन विग्रहराज चतुर्थ, जिसे कवि बांधव के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिकेली नाटक नामक नाटक की रचना किसने की थी? इसका आंसर है बीसलदेव। बीसलदेव ने हरिकेली नामक नाटक की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस शासन काल किस शासन शासक का काल चौहान शासन का स्वर्ण काल माना जाता है? इसका आंसर है विग्रहराज चतुर्थ, यानी बीसलदेव का शासनकाल चौहान शासनकाल का स्वर्ण काल माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वीराज चौहान तृतीय कितने वर्ष की आयु में अजमेर का शासक बना? इसका आंसर है ग्यारह वर्ष की आयु में। पृथ्वीराज चौहान के पिता सोमेश्वर की मृत्यु के बाद पृथ्वीराज चौहान ग्यारह वर्ष की आयु में ही शासक बने और इनका शासनकाल इनकी माता कर्पूरी देवी के निर्देशन में चलाया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, तराइन का दूसरा युद्ध कब लड़ा गया जिसमें पृथ्वीराज बुरी तरह से पराजित हुए? इसका आंसर है ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में। ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में तराइन का तृतीय युद्ध लड़ा गया जिसमें पृथ्वीराज को मोहम्मद गोरी ने बुरी तरह से पराजित किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, रणथंभौर में चौहान वंश की स्थापना किसने की? इसका आंसर है गोविंद राज चौहान ने रणथंभौर में चौहान वंश की स्थापना की। ये पृथ्वीराज चौहान के पुत्र थे और इन्होंने रणथंभौर में चौहान वंश की स्थापना की। चौहान वंश रणथंभौर के चौहानों में सबसे प्रतापी राजा हमीर देव चौहान थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कान्हड़ दे चौहान जालोर का शासक कब बना? इसका आंसर है तेरह सौ पाँच ईस्वी में कान्हड़ दे चौहान जालोर के शासक बने। नेक्स्ट क्वेश्चन, अलाउद्दीन के जाल अलाउद्दीन के जालोर पर आक्रमण कब किया? इसका आंसर है कि अलाउद्दीन ने जालोर पर तेरह सौ ग्यारह ईस्वी में आक्रमण किया।
नेक्स्ट क्वेश्चन, अल्लाह अलाउद्दीन के जालोर आक्रमण के समय वहां का शासक कौन था? इसका आंसर है कि अलाउद्दीन के जालोर के आक्रमण के समय वहां का शासक कान्हड़दे था। जालोर पर आक्रमण का मुख्य कारण अलाउद्दीन की पुत्री फिरोजा था। फिरोजा विरमदेव उस बहुत ही सुंदर था, वो जो विरमदेव था वो कान्हड़देव का पुत्र था और राजकुमारी फिरोजा जो अलाउद्दीन की पुत्री थी वो उसे विवाह करना चाहती थी और राजपूत इसे अपने आन बान और शान के विरुद्ध मान रहे थे और इस तरह से ये युद्ध का कारण बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुर्जर प्रतिहार वंश की प्रारंभिक राजधानी थी। इसका आंसर है मंडोर गुर्जर प्रतिहार वंश की प्रारंभिक राजधानी थी। नेक्स्ट, गुर्जर प्रतिहार शासक नागभट प्रथम ने किसे अपनी राजधानी बनाया? इसका आंसर है कि नागभट प्रथम ने भीनमाल को अपनी राजधानी बनाया। नेक्स्ट, किसने कन्नौज पर अधिकार कर उसे अपनी राजधानी बनाया? इसका आंसर है नागभट द्वितीय ने कन्नौज पर अधिकार कर उसे अपनी राजधानी बनाया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की स्वाधीनता संग्राम की शुरुआत सबसे पहले कहाँ हुई? इसका आंसर है नसीराबाद से। नसीराबाद राजस्थान में वर्तमान में अजमेर जिले में स्थित है और यहीं से अठारह सौ सत्तावन में स्वाधीनता संग्राम की शुरुआत हुई, जो 28 मई अठारह सौ सत्तावन को नसीराबाद से हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन, दिल्ली चलो मारो फिरंगी के नारे लगाते हुए 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को राजस्थान की किस सैनिक छावनी में सैनिकों ने बगावत की? इसका आंसर है एरिनपुरा में। एरिनपुरा में 21 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को राजस्थान की सैनिकों ने बगावत की। राजस्थान की इस छावनी में सैनिकों ने बगावत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के प्रथम स्वाधीनता संघर्ष में छावनियों के युग में हिस्सा नहीं लिया था। इसमें दो नंबर ऑप्शन है कि खैरवाड़ा और ब्यावर ऐसी छावनियां थी जिन्होंने अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता संघर्ष में भाग नहीं लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय राजपूताना रेजिडेंसी का एजीजी कौन था? इसका आंसर है पैट्रिक लॉरेंस अठारह सौ सत्तावन में राजपूताना रेजिडेंसी का एजीजी था। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में राजपूताना के किस रियासत के शासक की स्थिति अपनी दुर्ग में बंदी के समान हो गई थी? इसका आंसर है कोटा। कोटा के शासक राम सिंह को क्रांतिकारियों ने बंदी बना लिया था और उसे छह महीने तक बंदी बनाए रखा था।
तो इसीलिए अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में कोटा के शासक राम सिंह द्वितीय की स्थिति थी वो बंदी, दुर्ग में बंदी के समान हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिठोड़ा के युद्ध 8 सितंबर अठारह सौ सत्तावन में खुशहाल सिंह के नेतृत्व में क्रांतिकारियों ने सेना ने किसे पराजित किया? इसका आंसर है कैप्टन हीथकोट की सेना को पराजित किया। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किस शासक ने किया? इसका आंसर है बहादुर शाह ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तिथि, निश्चित तिथि क्या थी? इसका आंसर है कि अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की तिथि 31 मई अठारह सौ सत्तावन थी, लेकिन क्रांति थी वो समय से पहले ही भड़क गई थी। सर्वप्रथम भारत में मेरठ में 10 मई अठारह सौ सत्तावन को क्रांति का बिगुल बज चुका था और इस यही एक बहुत ही महत्वपूर्ण कारण था क्रांति के असफल होने का कि पूरी रणनीति बनाए बगैर समय से पहले ही क्रांति कर दी गई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी सैनिक छावनी राजस्थान से बाहर थी? इसका आंसर है नीमच। इसके अलावा देवली, एरनपुरा और खैरवाड़ा तीनों छावनी राजस्थान में थी, लेकिन नीमच है ये मध्य प्रदेश में थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नसीराबाद सैनिक छावनी का नेतृत्व किसने किया? इसका आंसर है हीरा सिंह ने। नेक्स्ट, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में भाग लेने वाले ठिकानों में मारवाड़ का कौन सा ठिकाना था? इसका आंसर है आउवा ठिकाना था मारवाड़ का, जो कि अठारह सौ सत्तावन में महत्वपूर्ण ठिकाना था भाग लेने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोंक की राजकीय सेना का नेतृत्व किसने किया? इसका आंसर है मीर आलम खान ने टोंक की राजकीय सेना का नेतृत्व किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चेलावास का युद्ध कब हुआ? इसका आंसर 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को चेलावास का युद्ध हुआ। 8 सितंबर को कैप्टन हीथकोट हार कर 18 सितंबर को चेलावास नामक स्थान पर युद्ध किया। 18 सितंबर अठारह सौ सत्तावन को आउवा के ठाकुर कुशाल सिंह को कैप्टन हीथकोट की सेना ने पराजित कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस आयोग को कुशाल सिंह के विद्रोह का निरीक्षण करने के लिए नियुक्त किया गया? इसका आंसर है मेजर टेलर आयोग को कुशाल सिंह के विद्रोह का निरीक्षण करने हेतु नियुक्त किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोमेश्वर चौहान की रानी व पृथ्वीराज तृतीय की माता कर्पूरी देवी किस वंश से संबंधित थी? इसका आंसर है कि कलचुरी वंश से संबंधित थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वीराज चौहान के दरबार में कौन सा विद्वान नहीं था? इसका आंसर है चार नंबर ऑप्शन सोमदेव। सोमदेव थे ये पृथ्वीराज चौहान के दरबार में नहीं थे। इसके अलावा चंदवरदाई, विद्यापति गौड़ और जानक भट्ट ये तीनों पृथ्वीराज के दरबार में थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, जुलाई सत्रह सौ चौंतीस में हुरडा सम्मेलन किस कारण आयोजित किया गया? इसका आंसर है तीन नंबर ऑप्शन, मराठों के विरुद्ध एक रास, राजपूत संघ बनाने हेतु। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक मुट्ठी बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता, उपयुक्त कथन है। इसका आंसर है शेर शाह सूरी, जो सूर्यवंश के शासक थे, उन्होंने यह बात गिरी सुमेल के युद्ध में कही थी। गिरी सुमेल का युद्ध महाराणा सांगा और शेरशाह सूरी के मध्य हुआ था। इसमें शेरशाह सूरी ने जो महाराणा सांगा के बहुत ही बहादुर योद्धा थे जैता कुंपा, उनके खिलाफ महाराणा सांगा के टेंट में जाली पत्र गिरवा दिए थे, जिससे महाराणा सांगा को उन पर अविश्वास हो गया और महाराणा सांगा वहां से मैदान छोड़कर चला गया। और जैता और कुंपा बहुत ही बहादुरी से लड़े और उन्होंने इस तरह की कंडीशन सिचुएशन आ गई जैसे कि महाराणा सांगा युद्ध जीतने वाले हैं। लेकिन उसी समय शेर शाह को ऐसे लगा उसकी सेना के कुछ ही सैनिक बचे थे कि भी सेना अपना सेना हार जाएगी, तो वो युद्ध के मैदान में ही नमाज पढ़ने लग गया था। और इसी टाइम उसके जो पीछे से कोई जो उसका सेनापति था वो सेना लेकर आ गया था और इससे वो युद्ध जीत गया। तभी शेर शाह सूरी ने कहा कि एक मुट्ठी भर बाजरे के लिए मैं हिंदुस्तान की बादशाहत खो देता। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सामेल जैतारण का युद्ध किस किस के बीच में हुआ? इसका आंसर है चार नंबर ऑप्शन शेर शाह व मालदेव के मध्य। माफ कीजिएगा, मैंने यहाँ पर सांगा बता दिया गलती से, ये शेर शाह और मालदेव के मध्य युद्ध हुआ था। तो ये था हमारा सामान्य ज्ञान से संबंधित महत्वपूर्ण क्वेश्चन। हमारे किसी भी क्वेश्चन में आपको समस्या हो तो कमेंट जरूर दें। आप हमारे इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल हिंदी ट्वेंटी फोर को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।